नमस्कार दोस्तों, मैं Ram prasad Verma, ज्ञानदायिनी क्लासेज ऑनलाइन। इस समय हम पढ़ रहे हैं क्लास दस विज्ञान, जिसमें पहला पाठ है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। पाठ का नाम है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो अभी तक हमने देखा रासायनिक अभिक्रिया क्या होती है, रासायनिक समीकरण क्या होता है, समीकरण को हम संतुलित कैसे करते हैं, फिर हमने देखा अभिकारक क्या है, हमने देखा उत्पाद क्या है, मतलब कई प्रकार की जानकारी को हमने प्राप्त किया। उसी क्रम में आज हम इस पाठ के वीडियो लेक्चर को आगे बढ़ाएंगे और देखेंगे। आज जो हम वीडियो लेक्चर देखेंगे वह होगा हमारा रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण भाग दो। इसमें हम दूसरे भाग के बारे में पढ़ाई करेंगे और बाद में करते हुए सीधे हम वीडियो लेक्चर की शुरुआत करते हैं, जिसमें अभी तक हमने पढ़ लिया था संयोजन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया। आज हम पढ़ेंगे तीसरी महत्वपूर्ण अभिक्रिया जो है विस्थापन, विस्थापन अभिक्रिया। क्या पढ़ेंगे? विस्थापन अभिक्रिया। अब प्रश्न यहाँ पर यह उठता है कि विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है, तो आप कहोगे कि विस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें किसी यौगिक का एक परमाणु, विस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें किसी यौगिक का एक परमाणु अपना स्थान छोड़ देता है और उस स्थान पर कोई दूसरा परमाणु आ जाता है, इसे हम क्या कहते हैं? विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। तो आप कहोगे विस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसमें किसी एक यौगिक का परमाणु किसी आक्रमणकारी अभिकर्मक की उपस्थिति में अपना स्थान छोड़ देता है, उस स्थान, उस यौगिक के परमाणु के स्थान पर वही आक्रमणकारी अभिकर्मक का परमाणु आ जाता है। इस प्रकार की अभिक्रिया को हम विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। कहने का मतलब, जैसे हमारे पास एक यौगिक ए और बी है, आक्रमणकारी पदार्थ सी है। अब आक्रमणकारी पदार्थ सी ने इस पर आक्रमण किया तो होगा क्या कि आपका ए वैसे का वैसे रहेगा और बी को ये हटा देगा, मतलब प्रतिस्थापित कर देगा। तो होगा क्या, जब बी यहाँ से चला जाएगा तो बी को हम वैसे प्लस में करके अलग अलग लिख देंगे और बचेगा कौन आपका यहाँ पर सी बचेगा, तो ये बन जाएगा। तो आपने क्या देखा कि जब किसी यौगिक में आक्रमणकारी पदार्थ क्रिया करता है तो उस यौगिक के एक परमाणु को बाहर निकाल देता है और जो परमाणु बाहर निकलता है उसी की जगह पर आक्रमणकारी पदार्थ बैठ जाता है। अब हम मतलब देखेंगे कि इसके द्वारा ये हमारा उत्पाद बना है और ये आक्रमणकारी पदार्थ हमारा मतलब बाहर गया है। कहने का मतलब इस प्रकार की अभिक्रिया को ही हम प्रतिस्थापन अभिक्रिया इस प्रकार की अभिक्रिया को हम विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। आइए हम कुछ उदाहरणों से इसे हम अच्छी तरह से समझते हैं। तो पहला उदाहरण हमारे सामने है F E S O four. ध्यान देना यहाँ पर, ये है आयरन और ये है C U S O four copper sulphate. अब सुनिए, यहाँ पर एक प्रश्न आता है आपका, क्या होता है जब कॉपर की, क्या होता है जब लोहे की छड़ को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं? तो ये क्या है? ये है आपका एफ ई, मतलब आयरन है, लोहा है, और ये क्या है? कॉपर सल्फेट है। तो प्रश्न ये हमारा है, क्या होता है जब लोहे की छड़ को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं? तो आपका उत्तर होगा कि जब हम कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की छड़ को डुबाते हैं तो यहाँ होता ये है कि लोहा आता है कॉपर को, मतलब कॉपर के स्थान पर लोहा आता है कॉपर के स्थान पर और कॉपर को यहाँ से हटा देता है, विस्थापित कर देता है। लोहा आता है कॉपर के स्थान पर और कॉपर को यहाँ से हटा देता है, विस्थापित कर देता है। तो क्या होगा, अब बन जाएगा, देखिए दोस्तों, जो एफ ई आपका यहाँ पे था वो यहाँ आ गया, तो बनेगा आपका F E S O four. ये बन गया, क्या बन गया? फेरस सल्फेट बन गया। साथ ही साथ ये कॉपर क्या हुआ, कॉपर को बाहर कर दिया, हटा दिया, तो प्लस में लिख दोगे आप सी यू. तो ये उदाहरण आपका किस अपक्रिया का है? ये उदाहरण आपका विस्थापन अपक्रिया का है। तो हमने यहाँ पर देखा कि जब हम लोहे की छड़ को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं तो लोहा जो होता है वह कॉपर को हटा देता है और लोहे के साथ एस ओ फोर जुड़ जाता है, तो क्या बनता है? फेरस सल्फेट बनता है और कॉपर को वह प्रतिस्थापित कर देता है। हमने पहला उदाहरण देखा। दूसरा उदाहरण की बात करते हैं यहाँ पर, तो होगा क्या आपका, एम जी लिखेंगे मैग्नीशियम, और यहाँ पर लिख देंगे आप क्या, कोई मतलब आप अम्ल लिख देंगे। जैसे हम यहाँ पे बात करते हैं, लिख दीजिए यहाँ पे एच सी एल, ये हमने लिख दिया। एच यहाँ पे दो बार है और सी एल भी दो बार है। अब क्या होगा, ये मैग्नीशियम आएगा और एच को यहाँ से प्रतिस्थापित करेगा, हटा देगा, तो होगा क्या आपका, बनेगा एम जी, और मैग्नीशियम की बैलेंसी कितनी होती है, तो दो होती है, बन जाएगा M G C L two plus बाहर क्या जाएगा आपका एच टू, मतलब हाइड्रोजन गैस जाएगी। तो इस बात को भी आपने समझ लिया कि जब मैग्नीशियम की क्रिया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से होती है तो मैग्नीशियम क्लोराइड बनता है और साथ ही साथ आपका हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। इसके अतिरिक्त इसके अन्य उदाहरण और हैं। देखिए जैसे यहाँ पे हमने लिया जिंक, और इसकी क्रिया करा दिया सल्फ्यूरिक अम्ल से। जिंक लिया, इसकी क्रिया हमने करा दिया सल्फ्यूरिक अम्ल से। अब जिंक क्या करेगा? जिंक काम ये करेगा कि हाइड्रोजन को यहाँ से हटा देगा, बाहर निकाल देगा। तो होगा क्या आपका यहाँ पे? बनेगा आपका Z N S O four plus H two, मतलब हाइड्रोजन गैस बनेगी। यह भी अभिक्रिया जो है विस्थापन अभिक्रिया का उदाहरण है। यहाँ पे हमने इसको भी समझ लिया। आइए और हम देखते हैं यहाँ पर जो महत्वपूर्ण अभिक्रियाएं हैं। जैसे यहाँ पर हो गया आपका, ये यहाँ पे लिखते हैं आप, मान लो सी एस फोर हो गए आपके पास। उसके बाद है आपका, यहाँ पे हम लिख देंगे, एक उदाहरण है आपके सामने C H two C L two, ये है। इसमें हम क्या मिला देंगे? क्लोरीन गैस मिला देंगे। मतलब ये आपका एथिलीन है, क्या है? एथिलीन गैस है। इसमें हमने क्लोरीन गैस को मिला दिया। अब क्या होगा, ये इस प्रकार की रचना को बना लेगा। और होगा क्या, यहाँ पर देखिए दो एच है, ये क्लोरीन परमाणु एक एच को बाहर निकाल देगी, एक एच को क्या करेगी, बाहर निकाल देगी। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ऐसे सी एच टू लिख देंगे, इसमें कोई बदलाव नहीं हो रहा है, लेकिन यहाँ पे एच कई बार है, केवल एक बार है। और यहाँ पर क्या है, अभी तक यहाँ पे दो बार था, लेकिन एक बाहर निकल गया तो केवल एक एच बचा है। हम यहाँ पे लिख देंगे ऐसे एक एच। उसके बाद क्या है, यहाँ पे देखिए दोस्तों सी एल दो बार है, एक सी एल आ जाएगा यहाँ पर। अब ये इस तरह बना लिया। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, बचा कौन कौन है, एक एच बचा है और एक सी एल बचा है, लिख देंगे आप एच सी एल। तो ये बन गया, यहाँ पे बंध को हम पूरा कर देंगे। तो कहने का मतलब है कि जब हम एथिलीन में या एथिलीन गैस में क्लोरीन की क्रिया कराते हैं तो क्या बनता है आपका, तब यहाँ पे बनता है मोनोक्लोरो एथिलीन बनता है, साथ ही साथ ये आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों हमने अच्छी तरह से समझा विस्थापन अभिक्रिया को। आइए हम देखते हैं अगली महत्वपूर्ण अभिक्रिया कौन सी है। जो अभिक्रिया अगली महत्वपूर्ण है वह है आपकी द्विविस्थापन अभिक्रिया, अथवा आप कहोगे आप डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब हम पढ़ेंगे अगली महत्वपूर्ण अभिक्रिया जो हमारे पास चौथी अभिक्रिया है, वह है द्विविस्थापन अभिक्रिया। क्या है? द्विविस्थापन विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया। अब आप कहोगे कि द्विविस्थापन अभिक्रिया का मतलब क्या होता है, तो आइए हम समझते हैं। आप कहोगे द्विविस्थापन अभिक्रिया, देखिए द्विविस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है, द्विविस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसमें दो अलग अलग यौगिक होते हैं, जिसमें दो अलग अलग यौगिक होते हैं और यौगिक जिससे मिलकर बने होते हैं उनके परमाणु, यौगिक जिससे मिलकर बने होते हैं उनके परमाणु आपस में अदला बदली कर लेते हैं और इसके परिणाम स्वरूप जो नए उत्पाद बनता है, इसके परिणाम स्वरूप जो नया उत्पाद बनता है उससे हम क्या कहते हैं, उस प्रकार जो नए उत्पाद बनते हैं उससे ही हम दो विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। आइए हम इसको उदाहरण से अच्छी तरह से समझते हैं। मान लो हमारे पास है ए बी और यहाँ पे है सी और डी। मान लो एक यौगिक ए बी है, एक यौगिक सी डी है। अब होता क्या है आपका कि ये दो अलग अलग परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है, पहला ए और बी, दूसरा सी और डी। अब होगा क्या आपका कि बी, देखो जो आपका ए है वह सी से जुड़ जाएगा और जो बी है वह डी से जुड़ जाएगा। तो सुनिए अब नया क्या बनेगा आपका, बनेगा ए सी प्लस बनेगा आपको यहाँ पे बी डी, ये बनेगा आपके पास। तो कहने का मतलब ये है कि द्विविस्थापन अभिक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसमें अलग अलग दो यौगिक होते हैं। पहला यौगिक ये हो गया, दूसरा यौगिक ये हो गया। अब यौगिक किससे बने होते हैं, परमाणु से मिलने पर बनते हैं। मान लो परमाणु ए, परमाणु बी, परमाणु सी, परमाणु डी, ये अलग अलग हो गए। अब क्या हुआ कि परमाणु ए सी के साथ जुड़ गया और जो आपका बी वाला परमाणु था वो डी के साथ जुड़ गया और नया उत्पाद बन गया। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम कहते हैं द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो हमने इसको समझ लिया। आइए हम इसको इसके उदाहरण को देखते हैं कि इसके कौन-कौन से उदाहरण हैं। तो दोस्तों इसका जो पहला उदाहरण है वो आपके सामने इस प्रकार से है। आइए हम देखते हैं। यहाँ पे है N A two S O four plus B A C L two. ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इसका नाम क्या है, sodium sulphate. Sodium sulphate plus ये क्या है, बेरियम क्लोराइड। फिर सुन लीजिएगा, जब प्रश्न ये आता है आपका, क्या होता है जब सोडियम सल्फेट की क्रिया बेरियम क्लोराइड से कराई जाती है, तो आपको इतना मालूम होना चाहिए कि यहाँ पर धनात्मक आयन कौन है, कौन ऋणात्मक आयन है। तो दोस्तों यहाँ पर जो धनात्मक आयन है वह बेरियम है, ध्यान देना ये है, और यहाँ पर सोडियम है। तो धन और धन के बीच में कभी आकर्षण नहीं होता है, इसी कारण से ये क्या होगा आपका, बनाएगा एन ए सी एल। क्या बना लेगा आपका, N A C L. N A कितनी बार है, दो बार है, इसलिए लिख देंगे आप two N A C L, two N A C L बना लोगे। क्यों? क्योंकि एन ए दो बार है और सी एल भी दो बार है, तो बन जाएगा आपका टू एन ए सी एल। बचा क्या है आपका, बी ए बचा है और एस ओ फोर बचा है, तो लिख दोगे यहाँ पर B A S O four, अर्थात बेरियम क्लोराइड बना। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम सोडियम सल्फेट की क्रिया बेरियम क्लोराइड से कराते हैं तो बेरियम सल्फेट बनता है, सोडियम क्लोराइड बाहर जाता है। बेरियम सल्फेट बनता है, सोडियम क्लोराइड बाहर जाता है। इस बात को हमने समझा। आइए हम देखते हैं इसका अगला उदाहरण कौन सा है। इसका अगला उदाहरण इस प्रकार से है। यहाँ पर जैसे हम बात करें A G N O three, A G N O three मतलब सिल्वर नाइट्रेट, इसका नाम क्या है? सिल्वर नाइट्रेट है। इसकी क्रिया कराएंगे हम सोडियम क्लोराइड से। देखिए जब सिल्वर नाइट्रेट की क्रिया सोडियम क्लोराइड से होती है तो क्या होता है? मान लो आपके सामने ऐसे प्रश्न आ गए तो क्या करोगे आप? अब यहाँ पर Ag कैसा है? धनात्मक आवेश वाला है और Na भी धनात्मक आवेश वाला है, तो क्या होगा? AgCl बना लेगा। क्या बनाएगा? AgCl को बना लेगा। तो लिख देंगे हम AgCl plus NaNO3। बात को पहले आप समझिएगा। आप कहोगे कि जब सिल्वर नाइट्रेट की क्रिया सोडियम क्लोराइड से कराते हैं तो सिल्वर क्लोराइड बनता है, सोडियम नाइट्रेट बाहर जाता है। इस बात को आपने समझा। कहोगे कि जब हम सिल्वर नाइट्रेट की क्रिया सोडियम क्लोराइड से कराते हैं तो सिल्वर क्लोराइड बनता है और सोडियम नाइट्रेट बाहर जाता है। इस बात को आपने समझा। और यही अपक्रिया का उदाहरण, यही उदाहरण है अपक्रिया द्विविस्थापन अपक्रिया। अगला हम देखते हैं इसका उदाहरण। तीसरा उदाहरण देखेंगे आप यहाँ पर C U S O four, C U S O four मतलब कॉपर सल्फेट प्लस लेंगे यहाँ पर sodium hydroxide N A O H। क्या लेंगे? एन ए ओ एच लेंगे। ध्यान देना दोस्तों, यहाँ पर सोडियम को आपको यहाँ पर सोडियम का दो अणु लेना है। तो देखिए जब कॉपर सल्फेट की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं, प्रश्न ऐसा होता है कि क्या होता है जब कॉपर सल्फेट की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से होती है। तो कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पर एक बात ध्यान देना है कि एन ए दो बार है और एस ओ फोर निकाल लेना है। तो बनेगा आपका एन ए टू, क्या बनेगा? N A two S O four बन जाएगा। N A two S O four बन गया, बचा क्या? C U O H whole twice, बचा है आपका C U O H whole twice, ये बना। तो परिभाषा क्या होगी? जब कॉपर सल्फेट की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं, जब कॉपर सल्फेट की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं तब बनता है आपका सोडियम सल्फेट। क्या बनता है? सोडियम सल्फेट बनता है और और कॉपर हाइड्रोक्साइड बाहर चला जाता है, कॉपर हाइड्रोक्साइड बाहर चला जाता है। एक उदाहरण और हम देखते हैं यहाँ पर, जैसे F E C L three, F E C L three हो गया आपका। उसके बाद हो गया आपका अमोनियम हाइड्रोक्साइड, अमोनियम हाइड्रोक्साइड। अब देखिए यहाँ पर एफ ई पर प्लस का आवेश होता है, अमोनियम पर भी प्लस का आवेश होता है। अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे एन एच फोर है इसलिए इसको हम जोड़ देंगे। एन एच फोर कितनी बार, तीन बार है, और सी एल कितनी बार है यहाँ पे, तीन बार है, इसलिए बनेगा N H four C L, मतलब अमोनियम क्लोराइड बनेगा। साथ ही साथ आपका बनेगा यहाँ पर F E O H whole thrice, ये बनेगा। अब सुनिए, प्रश्न हमारा ये है, क्या होता है जब फेरिक क्लोराइड की क्रिया अमोनियम हाइड्रोक्साइड से होती है? तो आंसर आपका होगा कि जब फेरिक क्लोराइड की क्रिया अमोनियम हाइड्रोक्साइड से होती है तो अमोनियम क्लोराइड बनता है। क्या बनेगा? तब अमोनियम क्लोराइड बनता है और फेरिक हाइड्रोक्साइड बाहर चला जाता है। तो हमने देखा द्विविस्थापन अपक्रिया के विविध मतलब अनेक प्रकार के उदाहरणों को समझा। आइए अब हम समझते हैं अगली महत्वपूर्ण अपक्रिया। अब हम पढ़ेंगे अगली महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण अपक्रिया जो हमारी अपक्रिया है ऊष्माक्षेपी अपक्रिया। ऊष्माक्षेपी अपक्रिया, क्षेपी अभिक्रिया अभिक्रिया। अब यहाँ पर एक प्रश्न उठता है कि ऊष्माक्षेपी अपक्रिया होती क्या है। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही काम की बात है, रसायन विज्ञान लगता तो आसान है लेकिन अगर समझ में आता है तब, नहीं तो बहुत कंफ्यूजिंग विषय है। देखिए ऊष्माक्षेपी अपक्रिया, अब आपसे यदि कोई पूछे कि ऊष्माक्षेपी अपक्रिया क्या है तो आप कहोगे कि ऊष्माक्षेपी अपक्रिया वह अभिक्रिया होती है जिसके परिणाम स्वरूप जिसके परिणाम स्वरूप जब यौगिक एक दूसरे में आपस में क्रिया करते हैं, जब यौगिक एक दूसरे से आपस में क्रिया करते हैं तो ऊष्मा निर्गत होती है, ऊष्मा निकलती है। इस प्रकार की अपक्रिया को हम ऊष्माक्षेपी अपक्रिया कहते हैं। पुनः ध्यान दो, ऊष्माक्षेपी अपक्रिया वह अभिक्रिया है जिसके परिणाम स्वरूप या जिस अभिक्रिया के होने के बाद में या होने से ऊष्मा निकलती है उसे हम ऊष्माक्षेपी अपक्रिया कहते हैं। उदाहरण के लिए देखा जाए यहाँ पर तो जैसे हाइड्रोजन गैस और क्लोरीन गैस मिलती है तो क्या बनता है आपका, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है। कुछ मात्रा में ऊष्मा निकलती है, कुछ मात्रा में ऊष्मा निकलती है, तो हम कहेंगे यह अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी अपक्रिया का उदाहरण है। उसी प्रकार अगर हम बात करते हैं लकड़ी को जलाएं, लकड़ी क्या है, कार्बनिक पदार्थ है। अगर हम लकड़ी को जलाते हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में तो बनती है कार्बन डाइऑक्साइड गैस और साथ ही साथ कुछ मात्रा में ऊष्मा प्राप्त होती है, कुछ मात्रा में ऊष्मा प्राप्त होती है। अगर हम अगली बात करते हैं यहाँ पर अगला उदाहरण कौन सा है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे एच टू या two H two plus O two. अगर हम पानी बनने की क्रिया को देखें, यदि हम पानी बनने की क्रिया को देखें तो उसमें भी क्या होता है कि जब हाइड्रोजन गैस को ऑक्सीजन गैस के साथ संयोजित करते हैं तो बनता है आपका जल, लेकिन कुछ मात्रा में ऊष्मा निर्गत होती है। क्या होती है? ऊष्मा निकलती है। तो हमने देखा इन सभी अभिक्रियाओं में हो क्या रहा है कि ऊष्मा निकल रही है। कहने का मतलब ये है हमारा कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसके परिणाम स्वरूप अभिक्रियाओं के होने के बाद ऊष्मा निकलती है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे हाइड्रोजन गैस और क्लोरीन गैस के मिलने पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बना, साथ ही साथ कुछ मात्रा में ऊष्मा बाहर गई। उसी प्रकार यहाँ पे बात करेंगे कार्बन और ऑक्सीजन के मिलने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनी, कुछ मात्रा में ऊष्मा बाहर निकली। उसी प्रकार हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने पर जल बना, कुछ मात्रा में ऊष्मा बाहर निकली। तो हमने अभी तक पढ़ा जो वो कौन से उदाहरण है, वह सभी हमने पढ़ा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया का उदाहरण। आइए हम बात करते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो गया है, अब हम बात करेंगे ऊष्माशोषी अभिक्रिया का उदाहरण। नाम से ही पता लग रहा है ऊष्मा शोषी, शोषी मतलब शोषण करना। तो हम बात करेंगे ऊष्मा शोषी, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, अभिक्रिया। तो आपसे यदि कोई कहे कि ऊष्माशोषी अभिक्रिया क्या है, तो आप कहोगे ऊष्माशोषी अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है। ऊष्माशोषी अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसमें ऊष्मा का अवशोषण होता है। ऐसी अभिक्रियाएं ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहलाती हैं। आइए हम इनके उदाहरण को समझते हैं। जैसे यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो एन टू और ओ टू, एन टू मतलब नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस के मिलने पर बनता है नाइट्रस ऑक्साइड एन ओ। साथ ही साथ इसमें क्या होता है, इस अभिक्रिया को होने के लिए, इस अभिक्रिया को संपादित करने के लिए हमें कुछ मात्रा में ऊष्मा की आवश्यकता होती है और इस ऊष्मा को हम माइनस के चिन्ह से, ऋणात्मक चिन्ह से लिखते हैं। ऊष्मा, ध्यान देना इसमें ऊष्मा को कैसे लिखा गया है, ऋण में। कहने का मतलब है कि अभिक्रिया को या अभिक्रिया के होने में ऊष्मा का प्रयोग किया गया है, इसलिए इसे हम ऋणात्मक रूप में लिखे हैं। अगर हम अगली बात करते हैं अगले उदाहरण के रूप में, तो यहाँ पे होगा एच टू और आई टू, मतलब हाइड्रोजन गैस और आयोडीन गैस को, हाइड्रोजन गैस को और आयोडीन गैस को अगर हम दोनों को आपस में क्रिया कराएंगे तो बनेगा हाइड्रोजन आयोडाइड। क्या बनेगा? हाइड्रोजन आयोडाइड बनेगा। प्लस कुछ मात्रा में ऊष्मा लगेगी, कुछ मात्रा में ऊष्मा लगेगी जिसके सहायता से ये अपक्रिया पूर्ण होगी। तो हमने इस बात को यहाँ पर समझा। बात करते हैं कार्बन की। यहाँ पे दो कार्बन हमने लिया है और उसके बाद इसमें हमने ऑक्सीजन से क्रिया, इसमें हाइड्रोजन से क्रिया करा दिया। अब ये क्या बना लेगा? ये बना लेगा आपका सी टू एस फोर। कहने का मतलब है कि जब कार्बन की क्रिया हम हाइड्रोजन से कराते हैं तो क्या बनती है? एथिलीन बनती है। और कुछ मात्रा में इसे, मतलब इस अभिक्रिया को पूर्ण होने के लिए ऊष्मा भी लगती है। तो हमने इस प्रकार से देखा ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। तो कहने का मतलब ऊष्मा शोषी अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिसके संपादित होने में, जिसके पूर्ण होने में या जिसके होने में ऊष्मा का शोषण होता है। इस प्रकार की अभिक्रिया को हम ऊष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। पहला उदाहरण हमने देखा एन टू और ओ टू नाइट्रस ऑक्साइड बना और कुछ मात्रा में ऊष्मा लगी। उसी प्रकार हाइड्रोजन और हाइड्रोजन गैस और ये आपका आयोडीन के मिलने से हाइड्रोजन आयोडाइड बना, कुछ मात्रा में ऊष्मा लगी। फिर कार्बन और हाइड्रोजन के मिलने से एथिलीन बना और कुछ मात्रा में ऊष्मा लगी। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया क्या होती है उसके बारे में। दोस्तों आइए अब हम बात करते हैं ऑक्सीकरण अभिक्रिया की। ऑक्सीकरण अभिक्रिया की, अभिक्रिया की, ऑक्सीकरण अभिक्रिया की बात हम करेंगे। देखिए, ऑक्सीकरण की परिभाषा हम यहाँ पर दो तरीके से दे सकते हैं। पहला है आधुनिक, पहला है पुरानी परिभाषा। क्या है? पुरानी अथवा प्राचीनतम, प्राचीनतम परिभाषा, परिभाषा। तो देखिए, प्राचीनतम परिभाषा क्या है? आप कहोगे ऑक्सीकरण वह अवस्था है, अथवा आप ऐसे बोल देना कि जब किसी पदार्थ के साथ, जब किसी पदार्थ के साथ ऑक्सीजन जुड़ता है, जब किसी पदार्थ के साथ ऑक्सीजन जुड़ता है तब उस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है। अर्थात ऑक्सीकरण अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जो अथवा जिसमें कोई पदार्थ ऑक्सीजन के साथ जुड़ता है तब पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है। आइए हम इसको उदाहरण से समझते हैं कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या होती है। कहने का मतलब यहाँ पे है, जैसे हमारे पास two C H C L three, इसका नाम है क्लोरोफार्म, ऑक्सीजन से क्रिया करा दिया हमने तो ये बन गया आपका two C O C L two में और दो एच सी एल बाहर चले गए। उसी प्रकार अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे हमने लिया C six H twelve O six plus six O two, ये बनाएगा आपका six C O two plus six H two O. पहले बात को समझ लीजिए, फिर आगे हम काम इस पर करेंगे। देखिए दोस्तों, पुरानी परिभाषा मतलब ऑक्सीकरण की पुरानी परिभाषा, तो पुरानी परिभाषा कहती क्या है? कहती ये है कि जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन जुड़ता है, जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन जुड़ता है तो उस पदार्थ का ऑक्सीकरण हो जाता है और इस अभिक्रिया को हम ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। आइए एक आध उदाहरण और हम समझते हैं यहाँ पर। जैसे हमने लिया यहाँ पर टाइलून, ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास है टाइलून।
इसको हमने क्या किया, ऑक्सीजन से क्रिया करा दिया। अब ये क्या बना लेगा, ये बना लेगा आपका बेंजल्डिहाइड बना लेगा और जल बना लेगा। मतलब यहाँ पर टालून का भी ऑक्सीकरण हो गया है। तो ऑक्सीकरण का मतलब होता है कि जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन जुड़ता है तो उसे हम ऑक्सीकरण कहते हैं। जैसे क्लोरोफार्म से, इसका नाम क्या है, इसका नाम है क्लोरोफार्म। जब क्लोरोफार्म से ऑक्सीजन गैस जुड़ती है तो फास्जीन बनता है। क्या बनता है, फास्जीन बनती है। इसका नाम है फास्जीन, फास्जीन बनती है। और यह क्या है आपका, यह है क्लोरोफार्म, क्लोरोफार्म, क्लोरोफार्म। तो क्लोरोफार्म की क्रिया ऑक्सीजन से होती है तो फास्जीन बनता है और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बाहर चला जाता है। उसी प्रकार ग्लूकोज, ग्लूकोज की क्रिया ऑक्सीजन से होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है और जल बाहर चला जाता है। उसी प्रकार अगर हम बात करेंगे टायलून, टायलून की क्रिया ऑक्सीजन से होती है तो बेंजल्डिहाइड बनता है। क्या बनता है, बेंजल डिहाइड बनता है, बेंजल्डिहाइड बनता है और जल बनता है। तो हमने इस प्रकार देखा यहाँ पर ऑक्सीकरण अभिक्रिया को। आइए हम देखते हैं कि इसकी आधुनिक परिभाषा क्या है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया की आधुनिक परिभाषा क्या है, आइए हम इसको भी समझते हैं। तो देखिए ऑक्सीकरण की आधुनिक परिभाषा, जब अब आइए हम बात करते हैं ऑक्सीकरण की आधुनिक परिभाषा। ऑक्सीकरण तो आप कहोगे ऑक्सीकरण अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जब किसी तत्व में से, ऑक्सीकरण अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जब किसी तत्व में से एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल दिया जाता है तो उस तत्व का ऑक्सीकरण हो जाता है। पुनः ध्यान दीजिएगा, ऑक्सीकरण अभिक्रिया वह अभिक्रिया है जिस जो अथवा जिसमें किसी तत्व से एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन को निकाल कर बाहर कर देते हैं तो उसका ऑक्सीकरण हो जाता है। देश यहाँ पे देखिए, जैसे सोडियम है, सोडियम का अगर हम विन्यास करेंगे तो परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, विन्यास करेंगे दो आठ एक आएगा। बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन है। अब सोडियम क्या करेगा, सोडियम अपने बाहरी कोश वाले इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगा, ऐसे एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगा और एन ए में, एन ए प्लस में बदल जाएगा। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर सोडियम का ऑक्सीकरण हुआ है। देखिए सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, विन्यास करोगे तो दो आठ एक आएगा। सोडियम के बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन है, अतः सोडियम परमाणु अपने बाहरी कोश के एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देगा। ये निकाल दिया है और सोडियम प्लस में बदल गया है। उसी प्रकार अगर हम बात करते हैं यहाँ पर यफी, यफी परमाणु क्रमांक छब्बीस होता है, दो आठ, उसके बाद यहाँ पे दो कर देंगे। अब ये कितने हो गए पास, ये दस हो गए, दस दो बारह हो गए, और बचा कितना यहाँ पे चौदह बचा। अब देखिए बाहरी कोश में कितने हैं, दो इलेक्ट्रॉन है, तो यफ करता क्या है, यफ अपने बाहरी कोश के दो इलेक्ट्रॉन को ऐसे बाहर कर देता है, बाहर कर देता है और बनाता क्या है, बना लेता है यफ प्लस प्लस, ये बना लेता है। इसी प्रकार आइए हम एक उदाहरण और देखते हैं। बात करते हैं जिंक की, तो जिंक का परमाणु क्रमांक कितना होता है, जिंक का परमाणु क्रमांक तीस होता है। विन्यास करेंगे तो क्या आएगा, विन्यास करने पर आएगा दो आठ अठारह दो, बाहरी कोश में कितना आया, दो आया। अब जिंक भी क्या करेगा कि अपने बाहरी कोश के दो इलेक्ट्रॉन को भगा देगा, अपने में से निकाल देगा। जब दो इलेक्ट्रॉन को निकाल देगा तो ये बनाएगा जेड एन प्लस प्लस, ये बना लिया। उसी प्रकार हम बात करते हैं एल्युमिनियम की। एल्युमिनियम का विन्यास करेंगे तो कितना होता है, परमाणु क्रमांक तेरह होता है, थर्टीन। उसके बाद दो आठ तीन। अब ये क्या करेगा, अपने बाहरी कोश में से तीन इलेक्ट्रॉन को निकाल देगा। जब तीन इलेक्ट्रॉन को निकाल देगा तो A L plus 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 इस अवस्था में चला आएगा। तो ये हमने देखा कि ऑक्सीकरण अवस्था को समझा। तो कहने का मतलब है ऑक्सीकरण वह अवस्था है जिसके द्वारा या जिसमें हम किसी तत्व में से एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन को निकाल देते हैं या बाहर निकाल देते हैं, तो इस प्रक्रिया को हम ऑक्सीकरण कहते हैं। तो हमने यहाँ पर इस बात को समझा। तो ऑक्सीकरण की हमने दो परिभाषा देखा। पहला, जब किसी तत्व से ऑक्सीजन जुड़ता है तब तत्व का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, अथवा जब किसी या जब कोई तत्व अपने में से एक या एक से अधिक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल देता है तब भी तत्व का ऑक्सीकरण होता है। तो हमने यहाँ तक पढ़ा। अब अगले भाग में देखेंगे हम अपचयन अपक्रिया क्या है, रेडॉक्स अपक्रिया क्या है, इससे संबंधित हम विभिन्न प्रकार की रासायनिक अपक्रियाओं को समझेंगे। तो दोस्तों जय हिंद।